जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दिवाली के दिन के कुंभ राशि के लिए। कुंभ राशि वाले जातकों के लिए इस दिवाली क्या इनके लिए शुभ होगा, क्या इनके लिए अशुभ होगा, क्या खास इस दिवाली इनको मिलने वाला है, इस दिन आपको क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, और साथ ही जानेंगे दीपावली के बारे में कुछ एक विशेष उपाय के बारे में भी जो इस दिन आपको लक्ष्मी कृपा प्राप्त करा सकता है। तो चलिए जान लेते हैं सब कुछ विस्तार से, लेकिन उससे पहले चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, घंटी के बटन को भी दबा दें ताकि हमारी आने वाली सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। दोस्तों, 27 अक्टूबर दीपावली का पर्व है और इस बार दीपावली पर चतुर्दशी और अमावस्या तिथि रहेगी। ये 27 की शाम को लक्ष्मी पूजा होगी और इस दिन गुरु वृश्चिक राशि में रहेंगे, सूर्य और चंद्र तुला राशि में रहेंगे। इस साल से पहले गुरु के वृश्चिक में रहते हुए चतुर्दशी और अमावस्या के योग में दीपावली मनाई गई थी। लगभग 12 वर्ष पहले 8 नवंबर 2007 को ऐसा योग आया था। उस समय भी शनि और केतु की युति थी, लेकिन ये ग्रह सिंह राशि में मौजूद थे। लेकिन 23 अक्टूबर उन्नीस को गुरु वृश्चिक राशि में था और तब चतुर्दशी युक्त अमावस्या तिथि पर दीपावली का पर्व मनाया गया था। ये दिन कुंभ राशि के जातकों के लिए बेहद खास है क्योंकि इस दिन लक्ष्मी पूजा अर्चना की जाती है और रविवार का दिन है, ये लक्ष्मी पूजन किया जाएगा और लक्ष्मी पूजा के लिए रात का समय बहुत ही श्रेष्ठ होता है। तो आपके लिए सबसे पहले जान लेते हैं कि कौन सा शुभ समय होगा जो जिस समय आपको लक्ष्मी पूजन करना चाहिए, जिससे आपके घर में देवी लक्ष्मी का आगमन हो सके, घर में सुख समृद्धि बनी रह सके। छः बजकर बयालीस मिनट से आठ बजकर ग्यारह मिनट तक लक्ष्मी पूजन का शुभ मुहूर्त है। इस मुहूर्त में आप लक्ष्मी पूजा करें। इस दिन ग्रहों का संयोग इतना शुभ बन रहा है कि चंद्र और सूर्य इस दिन तुला राशि में रहेंगे और तुला राशि जो है वो शुक्र की राशि है। तो इस दिन का योग आपके लिए बेहद शुभ है। ये आपके लिए खुशियों से भरा दिन रहेगा। इस दिन शुभ योगों में किए गए आपके कार्य आपको सफलता देने वाले साबित होंगे। घर परिवार का वातावरण बेहद शुभ रहेगा। परिवार वालों के साथ आप इस दिन को बहुत अच्छे से व्यतीत कर पाएंगे। इस दिन माँ लक्ष्मी का आशीर्वाद भी आपको प्राप्त होने वाला है। हम वीडियो के अंत में आपको एक उपाय भी बताएंगे जो आपको करना है और ये दिन आपके लिए विशेष तौर से बच्चों को लेकर बहुत ही खास रहने वाला है। इस समय आपके घर में खुशियाँ देखने को आपको मिल सकती है, बच्चे की तरफ से आपको खुशी मिल सकती है, किसी नए अतिथि का आगमन आपके परिवार में हो सकता है। ये दिन बेहद मौज मस्ती का दिन आपके लिए कहा जाएगा। लेकिन वहीं आपको एक चीज़ से ज़रूर सावधानी रखनी होगी। इस दिन वाद विवाद की स्थितियां बन रही हैं।
तो आपको किसी भी प्रकार के वाद विवाद में पड़ने से ज़रूर बचना होगा, वरना आप अपने दिन को ख़राब कर सकते हैं। तो अगर आपको लगता है कि कहीं वाद विवाद की स्थिति है और अपनी वाणी पर आपको संयम रखना है, किसी के भी किसी की भी लड़ाई के बीच में आपको जाकर नहीं पड़ना है, वरना ये आपके लिए भारी पड़ सकता है। ये दिन आपके लिए बेहद अच्छा है, लेकिन सूर्य और चंद्र तुला राशि में होंगे जो आपको भौतिक सुख सुविधाओं की प्राप्ति कराएँगे। लेकिन वहीं चंद्र की वजह से आपके लिए यहाँ लड़ाई झगड़े का योग है तो इस दीपावली आपको इस बात का ज़रूर ध्यान रखना है कि आप किसी भी प्रकार की वाद विवाद की स्थिति में ना पड़ें। साथ ही अपने स्वास्थ्य का आपको ज़रूर ध्यान रखना है। इस दिन माँ लक्ष्मी प्रकट हुई थी और भगवान विष्णु ने लक्ष्मी का वर्ण किया था। तो एक कार्तिक अमावस्या है और कार्तिक अमावस्या बहुत महत्वपूर्ण अमावस्याओं में से एक मानी जाती है। ये दीपावली का पर्व होता है। लक्ष्मी पूजन आप इस दिन ज़रूर करें, पूरे मन से करें और साथ ही आप इस दिन एक नारियल अपने ऊपर से सात बार उतार कर बहते जल में प्रवाहित ज़रूर करें। ये अमावस्या का एक ऐसा उपाय है जो आपके ऊपर से शनि की दशा, राहु की दशा, केतु की दशा, सबकी दशा को समाप्त करता है और आपके घर में लक्ष्मी वास में मदद करता है। तो आप इस दिन एक नारियल ज़रूर अपने ऊपर से सात बार उतार कर बहते नल में प्रवाहित करें। आप देखेंगे जीवन में आने वाली जो कठिनाई हैं वो आपको दूर होती हुई दिखाई देंगी और घर में सुख समृद्धि हमेशा बनी रहेगी। घर में माँ लक्ष्मी का आगमन होगा। इस दिन किया गया ये उपाय आपके लिए बेहतर कारगर साबित होगा और इन चीज़ों का भी आप ध्यान रखें। ये दिन आपके लिए बड़ा ही खुशनुमा रहने वाला है। इस दिन को आप अच्छे से व्यतीत करेंगे परिवार के साथ, बच्चों के साथ, अपने दोस्तों के साथ। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।